दयालू सिधार्थ कैसे सिधार्थ दयालू का मतलब जो किसी पर दया दिखाई या उकार करे किसी की मदद करे ठीक है सिधार्थ एक राजकुमार थे एक दिन जब सिधार्थ बगीचे में टेहर रहे थे सिधार्थ राजकुमार थे वो कहाँ टेहर रहे थे बगीचे में तभी एक हंस को किसी ने तीर मारा सिधार्थ ने उसको देखा ओ इस बेचारी हंस को किस ने तीर मारा उसको तीर लगा हुआ था न तो उन्हें उसके उपर क्या आ गई सिधार्थ ने साथ भानी से दी लिका दा और हंस के धाव को साथ किया साथ कर ही रहे थे कि थोड़ी देर महां पार महां पर कौना हिया उनका चचेरा भाई उसका क्या नाम था देवदत ने कहा ये हंस मेरा है क्या कहा देवदत ने जैसे ही ये कहा सिधार्थ ने क्या कहा सिधार्थ ने कहा देवदत ये हंस कितना प्यारा है तुम इसे मारना क्यों चाते हो देवदत ने फिर कहा हंस मुझे वाकस करो ये मेरा शिकार है सिधार्थ ने कहा नहीं नहीं मैं इसे नहीं दूँगा यह जगड़ा अब तो बढ़ गया था यह जगड़ा राजा के दरबार में पहुच गया राजा ने राजकुमार से पुछा तुम्हें इस हंस को अपने पास रखने का भला क्या अधिकार है तो सिधार्थ ने कहा महराज यदि मैं इसका तीर नहीं निकाला होता तो यहाँ मर जाता मैंने इसकी जान बचाई है अब आप ही बताएं कि हंस किसे मिलना चाहिए जिसने इसे तीर मारा या जिसने इसकी जान बचाई तभी राजा ने कहा तुम ठीक कह रहे हो जिसने हंस की जान बचाई उसका अधिकार जादा है फिर उन्होंने कहा देवदत हंस तो राज़कुमा सुधार्ट को ही मिलेगा और उन्हें की मिलना चाहिए सुधार्ट ने राजा को धन्यवाद दिया और बज़ो प्रिपले क्या करो अब इस कहानी से हमें क्या सिक्षा मिली दूसरे की मदद करनी से हमें उसे की मदद करनी चाहिए